हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है the hot stove rule. The hot stove rule given by Douglas McGregor. इन्होंने hot stove rule दिया था। ये इलुस्ट्रेशन है जो एक्सप्लेन करता है कि हम कैसे disciplinary action इम्पोज कर सकते हैं without generating resentment to employees. बिना रिसेंटमेंट किए एम्प्लॉयज़ को हम कैसे disciplinary action ले सकते हैं। तो इन्होंने रिलेशनशिप बताया हॉट स्टोव और डिसिप्लिन के बीच में। इन्होंने कहा, इनके फोर करेक्टरिस्टिक्स में डिवाइड किया इन्होंने hot stove rule को, इमीडिएट, वार्निंग, कंसिस्टेंट, इम्पर्सनल। पहला है इमीडिएट करेक्टरिस्टिक्स। इमीडिएट करेक्टरिस्टिक ये कहता है कि हम जब भी हॉट स्टोव को हाथ लगाएँगे तो वो हमारे हाथ को इमीडिएटली क्या करेगा, बर्न। जैसे हम गर्म चूल्हे को जैसे ही हाथ लगाएँगे तो बेसिक सी बात है वो हमारे हाथ को उसी टाइम जला देगा। और हाथ जलने से हमें क्या पता चलेगा, उस ऑफेंस के कोज एंड इफेक्ट का कारण का पता चलेगा ना कि किस कारण से ये परिणाम हुआ या किस कारण से हमारा हाथ जला। और ये यह भी कहता है कि discipline was directed against the act, not against the anybody. जो डिसिप्लिन है या disciplinary action है वो किसी बंदे के खिलाफ नहीं होता, उस बंदे के किए हुए एक्ट के खिलाफ होता है जो उसने काम किया है। हम उससे एंग्री तो होते हैं, गुस्सा तो आता है, लेकिन धीरे धीरे हम समझ जाते हैं कि ये हमारा फॉल्ट था, इसलिए हम ज़्यादा देर तक गुस्सा नहीं रह पाते। और यह हमें जल्दी से सिखाने का सबसे अच्छा तरीका है। You learn your lesson quickly. इसको हम रिलेट करते हैं अब disciplinary action से। मान लीजिए हमने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हुए हैं, जो लेट आएगा उसकी सैलरी आधी डिडक्ट होगी। उसके बाद भी कोई पर्सन अगर लेट आता है तो इमीडिएटली उसकी सैलरी डिडक्ट हो जाएगी। उस बंदे को गुस्सा आएगा कुछ टाइम, लेकिन उसको पता है कि ये रूल हमें मेंशन है पहले से। सेकंड करेक्टरिस्टिक है हमारी वार्निंग। वार्निंग क्या है? जैसे गरम चूल्हा जो होता है, जो स्टोव होता है, वो जब हम जलाते हैं तो क्या होता है, रेड कलर का होता है। तो वो क्या शो कर रहा है कि वो जल रहा है, गर्म है। तो वो वार्निंग दे रहा है ना आपको कि मैं गर्म हूँ, हाथ मत लगाओ। वैसे ही हम क्या करती है कंपनियाँ, रूल एंड रेगुलेशंस बनाए हुए हैं कि अगर आपको इन रूल एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना है, अगर आप नहीं करते तो आपको ये पनिशमेंट मिलेगी।
इसलिए हम किसी को ब्लेम भी नहीं कर सकते। अगर वार्निंग के बाद भी हम वैसा करते हैं और उसके पनिशमेंट हमें मिलती है तो हम ना हॉट स्टोव को ब्लेम कर सकते हैं, ना हमारी मैनेजमेंट को ब्लेम कर सकते हैं, ना disciplinary action कमेटी को ब्लेम कर सकते हैं। ओके, थर्ड हमारा आता है कंसिस्टेंट, कि ये कंटिन्यूस बेसिस पे चलता रहता है। जैसे आप गर्म चूल्हे या हॉट स्टोव को बार बार हाथ लगाओगे तो आपका हाथ ये तो है नहीं एक बार जला दूसरी बार नहीं जलेगा, वो कंटिन्यूस जलता रहेगा। इसी तरह से जितनी बार आप ब्रेक डाउन करोगे ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स को तो बार बार आपको पनिशमेंट मिलती रहेगी ऑन कंसिस्टेंट बेसिस। फोर्थ है इम्पर्सनल। ये कहता है कि जो हॉट स्टोव है वो इम्पर्सनल होता है, वो किसी के साथ भेदभाव नहीं करता कि हॉट स्टोव को हाथ लगाने वाला कोई मेल है फीमेल है या जिसको खाना बनाना आता है वो है कौन, उसको नहीं पता। हॉट स्टोव को जो हाथ लगाएगा उसका हाथ बर्न होगा। वैसे ही रूल एंड रेगुलेशंस ऑर्गेनाइजेशन के जो ब्रीच करेगा उसको पनिशमेंट मिलेगी, no matter who is who he is. Okay, her person को सेम पनिशमेंट मिलेगी सेम मिस्टेक की या सेम रूल ब्रीच की। ओके, तो ये हमारे फोर कैरेक्टरिस्टिक्स थे hot stove rule के जो मैच किए गए किसके साथ, disciplinary action के साथ।